तो दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाला हूं Realme Narjo 20 Pro Smartphone के बारे में जो की 21 सप्टेम्बर को इंडिया के अंदर लॉंच होने वाला है जहां पर इसकी Officially Almost Confirm Specification के बारे में बात करने वाला हूं और इसकी प्रैजिंग के बारे में भी बताऊंगा तो फाइनली वीडियो काफी इंट्रेस्टेड होने वाली है तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहे है बट आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिपिकेशन को भी ओन कर लीजे तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते है तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डियाइन और बिल्ड क्वाल्टी से तो इसके अंदर आपको सेम रियल्मी 7 के ही जैसा डियाइन देखने को मिलेगा स्क्वार सेप में क्वार्ट केमरास मिलने वाले हैं बट इसका back panel थोड़ा सा change हो सकता है because ये black and white दो color variant के साथ आने वाला है डिस्प्ले के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको 6.53 इंच की full HD plus IPS LCD डिस्प्ले देखनी को मिलेगा जो की 90Hz के high refresh rate को support करता है और इसके अंदर आपको side mounted fingerprint sensor देखनी को मिल जाएगा दोस्तो ये डिस्प्ले एक single punch all cutout के साथ आएगा तो देखा जाए तो इसका front side भी realme 7 के ही जैसा देखनी को मिलेगा और processor के बारे में बात करते हैं तो इसके अंदर आपको media tech helio G95 का chipset मिलेगा जो कि इससे पहले realme 7 के अंदर already मिल चुका है तो same perform करने वाला है और ये Android 10 के साथ आएगा जो कि realme UI पर run करेगा और camera के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको rear side में quad camera setup देखनी को मिलेगा जिसका primary sensor होगा 48 megapixel का इसके अलावा 8 megapixel का wide angle lens 2 megapixel का depth sensor and 2 megapixel का micro lens देखनी को मिलेगा और front side में आपको selfie के लिए 16 megapixel का 5.4 selfie camera मिल जाएगा बेंटरी के बारे में अगर बात करती हैं तो इसके अंदर आपको 4500 mh की बेंटरी देखनी को मिलेगी जो कि दोस्तो 65 watt के fart charging को support करने वाली है तो काफी interesting बात है न और इसके अंदर आपको 3.5 mm का audio jack type C port and base unlock जैसे features भी देखनी को मिल जाएगे और दोस्तो इस smart phone का starting variant 6GB, 64GB होने वाला है जहाँ पर इसके base variant की prize होने वाली है 15-17 रुपय के बीच में तो बस आज के लिए बस इतना ही आयोग की आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजे और इस चैनल को subscribe भी कर दीजे Thanks for watching this video and take care